मानस का हंस पार्ट का सार समझते हैं और यहां इस सार को मैं अल्पना वर्मा प्रस्तुत कर रही हूँ सार को समझने से पहले दो तिन बातें जान लेते हैं एक यह कि यह पार्ट जिसका शीशक मानस का हंस है मानस का हंस नाम के उपन्यास का एक अंश है और इस उपन्यास को लिखने वाले हैं अमरितलाल नागर जिनका जन्म 1916 और अमरिती 1990 को हुई थी और इनकी ये सब रच्चनाएं हैं यहां पढ़ सकते हैं तो पाट का परिशे अगर हम जाने मानस का हंस जो पन्यास है वे गोस्वामी तुलसिदास के जीवन पर आधारित है और यहां इस अंच में हम क्या के पढ़ने जा रहे हैं तुलसिदास जी के मन का द्वंद उस समय जो समाज था उस समाज की मनस्तिति क्या थी तीसर हम जानेंगे रत्नावली जो उनकी पतनी है तुलसिदास जी की तो उन्हें त्यागमई प्रतिमूर्ती क्यों कहा गया है और इस अंच में आप तुलसिदास जी के रामभक्ती के शिखर पुरश के रूप में भी दर्शन करेंगे तुलसिदास जी के रत्नावली के प्रतिस्त नहीं के सासाथ उसके परित्या का पच्चाताब भी इस अंच में पाढ़ने को मिलेगा और अंततह वे लोक कल्यान के लिए पैराग्यमय जीवन का अनुसरन करते हैं यह भी हम जानेंगे उनके मारग में रत्नावली बाधक नहीं बनती बलके तपस्विनी भारतिनारी के समान उनका साथ देती हैं वह प्रबुद और तरक्शिला है संपादित अंच में तुलसी रत्नावली का समवाद मर्विस पश्ची है जिस प्रसंग के बारे में यहां हम पढ़ने जा रहे हैं वह काशी का है काशी जिसे हम बनारस कहते हैं आज वहाँ लोलार कुंड है आज भी है तो वहाँ के मठ में गुस्वामी तुलसी दाज जी है और वे श्रिक्रिष्ण की आरती कर रहे हैं और वहाँ उपस्थिद भक्त जनों को उपतेश दे रहे हैं सत्संग कर रहे हैं तो सिताज जी तो राम के भक्ते हैं पर श्रिक्रिष्ण की भक्ति क्यों कर रहे हैं तो इसके बारे में स्वैम कहते हैं वे कि जो मेरा आराथ है उसके प्रती मेरी भक्ती इतनी पक्की है कि मैं किसी को भी किसी की भी वंदना करूं वे भक्ती कम नहीं होगी और फिर श्री कृष्ण तो उनके अवतार ही है मतब विश्णु की ही अवतार है श्री कृष्ण और राम भी विश्णु की ही अवतार है तो उनके सभी अवतारों से मुझे बराबर शद्धा है उनके प्रती, यहां तक कि वेशिव कभी गुंगान करते हैं और कहते हैं कि ये बात कहते हैं कि जैसे चुटकी में डोर सधी होने पर पतंग को आप आकाश में कहीं भी उड़ाओ, किसी भी कोने में उसको उड़ाओ, क आके नियंत्रणमन है और उस इस्ट से बंदा हुआ है, तो वे उस इस्ट से दूर जाएगा ही नहीं, चाहे कहीं भी घूम कर आए, और जब भक्त चले जाते हैं और एकांत होता है, तो फिर उन्हें अपने ये बातें खाने लगती हैं, उन्हें में वे खो जाते हैं, और अपने दुख को प्रकट करते हैं, मनी मन में सोचते हैं, उन्हें क्या दुख है? उन्हें दुख है कि श्री राम ने मुझे आज तक दर्शन नहीं दिये, और आपको यह भी बता दूँ कि इस समय जब वे यहां लोलार कुण में हैं, इस समय तक उनका जो कावे ग्रंथ है राम चरित मानस वेह भी पूरा हो चुका है, और वे मन में इस मलाल को लिए बैठे हैं कि श्री राम ने मुझे दर्शन नहीं दिये, हनुमान जी तो कभी-कभी दर्शन उन्हें दे देते हैं, परन्तु श्री राम आप क्यों नहीं आते? ऐसा वे मन में विचार रहे हैं, उदास हैं, और तभी वहां उनका एक शिश्या कर पूशता है, कि भगवान के भोग के लिए भोजन में क्या गया बनाया जाये, तो वे कहते हैं, जो भगवान को रूचे वही बनाओ, तो ये वाकिया भी पूचा जा सकता है प्रशनों में, वस्तोन इस प्रशनों में कि य इस पर वे कहते हैं, कि उन्हें तो उनके स्वात का पता चल गया होगा, कि वे क्या पसंद करते हैं, और मुझे तो अभी तक यही अपना जो दुख है, कि मुझे अभी तक श्री राम ने दर्शन क्यों नहीं दिये, ये बात, ये जो दुख है वो इस पंक्ति में जह लगत है, शिश्य निश्य ही कुछ खिन मन होकर चला जाता है, और फिर उसके बाद वे अपने मन में सोचने लगते हैं, कि जो उस समय का समाज है, उसकी मनस्तिती इन पंक्तियों में हम देख सकते हैं, कि श्री राम के अनन्य भक्त के रूप में गोस्वामी तुल सिजाज जी की पहचान बन चुकी थी, जब उन्होंने रामचे रित्मानस लिखा था, तो उसके बावजूत भी लोग उन्हें कप्टी कुचाली कहते थे, तो वे अपने मन में सोच रहे हैं, कि एक और तो दुनिया मुझे महमुनी कहते हैं, दूसरी और कप्टी कुचाली कहते हैं, ये इसलिए वे कहते हैं कि मैं ऐसा नहीं हो सकता, मैं तो अपनी आराधे की प्रति पूरी तरह से समर्पित हूं, और फिर कहते हैं कि चायद मैं बहुत ही नीच प्राणी हूं, तभी आप मुझे अपना दर्शन नहीं देते, अपने होने का ग्यान नहीं देते, प्रतिती का अ मुझ पर है कैसे देंगे वो दर्शन दे के तो फिर मुझे और कुछ नहीं चाहिए तो ऐसा मन में विचार कर रहे हैं और इतने में अब जो अगला भाग है पाट का उसमें है कि राजा भगत वहां पर आते हैं राजा भगत विक्रमपुर से आए हैं यह उनको संदेश मिलता है और जैसे ही नाम सुनते हैं वे प्रसन हो जाते हैं मन में जो इतना विचार कर रहे हैं और दुखी हो रहे थे वह भाव उदास भाव समाप्त हो जाता है वे प्रसन हो जाते हैं और पूछते हैं आरे कहा है राजा और मंदिर वाले जो आंगने उसे बाहर आकर आंगन पा भी है और उसका तपो पूत मुख पहले से अधिक दिव्या लग रहा था यानि रत्नावली एक तपस्वी की रूप में दिखाए दे रही थी तब कौन सा तब पती से अलग रहकर और पती के प्रती अपने निस्ठा को बनाए रखकर उनके प्रेम में अभी भी वे उनी के प् केश विहीन तुलसिदास अब संत हो गए तो उनके बाल दाड़ी सब उनका मुंडन हो चुका है तो इस नए रूप को देखकर वे चकित होते हैं और फिर कहते हैं अरे भाया तुम तो बदल गए तुलसिदास जी जो अब उन्हें देखकर उनका जो उत्साह था ठंडा भाव में रह रहे हैं और वहां फिर से अपने विवाही जीवन के बारे में सोचके उनके मन में कुछ ऐसे विचार आए कि वे उदास हो गए और राजा से पूछते हैं रूकेस्वर में यानि उन्हें रतनावली का वहाना अच्छा नहीं लगा वे पूछते हैं इने क्यों रतनावली अब तक तेजी के साथ आगे बढ़कर उनके पैरों में गिर चुकी थी क्योंकि उनके पती हैं उसके प्रति अपना भाव दिखा रही हैं आदर भाव तो उसी दास ने अपने पैरों पर रतनावली के उंगलियों का स्पश अनुभव किया उस स्पश में इतनी रपती थी कि पलभर के लिए मन से राम बिसर गया उनके इस पश्र से उनके ऐसा लगा कि चीराम को भूल वे फिर से रतनावली की और आकरशित हो रहे हैं और फिर उन्होंने जो ये बात जब उनको ऐसा अनुभव वहा तो जो गुस्सा रुखापन उनके स्वभा में था को चला गया और राजा से उन्होंने कोमल्सवर में कहा कि अंदा चलो और आराम करो फिर हम बात करेंगे और अपने शिष्य प्रभुधत को पुकार कर कहा कि माता अपनी माता यानि रतनावले जी को उपर के कमरे में पहुचा दो और भगत जी की व्यवस्था भी रहने के वेलिए अपने पासवले कमरे में कर दी और माता जी इसनान गंगासनान के लेए तो किसी को उनके साथ भेज तो यह भी आदेश दिया जो उनका शिश्य है उससे ऐसा आदेश दिया रतनावली गंगाशनान करके वापस आती हैं और उनके जो मठ है उसमें सबको पता जाता है कि दूसी दाजी की पत्नी आई है और उन्हें वे माता जी कहकर संबोधित करते हैं रतनावली रसोई में जाकर रसोईयों की मेदत करती हैं और खाना बनाने में उनके सहता करती है रसोईयों की और खाना खाकर तुसी दाजी को बरसों पुराना आनंद आज फिर से प्राप्त होता है खाना खाने में उनको स्वाद आता है तो यह बताना चाहें कि रतनावली के प्रती उनका मुह फिर से जागने लगा है और फिर भी वे अपना मन उस तरफ से हटाने की कोशिश करते हैं और भागवत पढ़ते रहते हैं और राजा से जब वे बाते करते हैं तो सारी बाते करते हैं सब का हाल जाल पूछते हैं अपने बारे में बताते हैं और इधर उधर की सब थरकी बातें करते हैं लेकिन रतना वाली के बारे में एक बात भी नहीं पूछते, अब दूसरे दिन टोडर वहां पर आते हैं तो टोडर से उनकी मुलाकात, राजा की मुलाकात करवाते हैं, उनका परिश्र देते हैं तुल सिदास जी, और यह भी बता परिश्र देते हैं कि पंडित कंगा राम, जो कि तुल सिदास जी के बाल सखा हैं, उनको खबर कर दें कि उनकी पतनी से रतना वाली मिलना चाहती हैं, तो टोडर मल जो हैं वो खबर कर देते हैं, और पंडित कंगा राम के यहां जब सूचना पहुंचते हैं, तो वो रतना और रतनावली प्रलाद घाट जाती है अब यहां यह सब होने के बीच में दो-चार दिन बीथ गए हैं और रतनावली दो-चार दिन यहां पे हैं मठ में हैं लेकिन तोसिधास जी से उनका आमना सामना नहीं हुआ है सिदाद जी उन्हें देखना चाहते हैं लेकिन उनकी एक जलक भी नहीं पा सके हैं और जब भी खाना खाने बैठते हैं तो रत्नावली के चावी उनके मन में आती है कहने कारत हैं उनके मन में द्वंद चल रहा है उनके पत्नी के प्रती उनका मौ जागा हुआ है अब जब र राजा और ये बैठे हैं और रसोया दो ग्लास में दूद लेखे आता है और तुल सिदाज जी दूद नहीं पीना चाहते अनमना सा रुख अपना दिखाते हैं राजा उनके मन को भाब चाते हैं और उने छेड़ते हुए कुछ बाते कहते हैं ये जो बाते कहीं है कि गोसाई जो खाते पीते हैं ये ब्रामन जो खाता है वो भगवान को ही पहुँचता है तो इस तरह से कि भी तुम दूद लाएं तुम पीलो अब गोस्वामी जी चुप होकर दूद पीते रहते हैं और बात में उन्हें राजा के मन का हलका सा संकित मिल गया था कि राजा कुछ कहना चाते हैं लेकिन वो उस बात को टाल जाते हैं क्योंकि राजा भगत अपने साथ रतनावाली को लेके आयते इस उद्देशे से कि रतनावाली अब तुलसिदाजी के साथ ही रहें तुलसिदाजी उनको अपने पास उनको पतनी का सम्मान देते वे अपने साथ ही रखें इस उदेशे से लाये थे तो ये उदेशे वे समझ रहे थे मन में लेकिन इसको वे अंदिखा कर देते हैं कौन तुलसी दाज जी और क्योंकि उन्होंने तो वेराग ले रखा था गरगरस्ती छोड़ दी थी लेकिन फिर भी मन रतनावली को देखने के बाद उनके तरफ किंच रहा था अब राजा तुलसी का पैंतरा समझ जाते हैं कि वे बात को टाल रहे हैं वे समझ तो रहे हैं तुलसी समझ रहे हैं कि मैं रतनावली के बारे में कुछ कहना चाता हूं लेकिन टाल रहे हैं तो उन्होंने अपनी बात रखी राजा भागत ने कहा कि दो तपसी जब मिल जाते हैं तब दौनों को एक दूसरे से आगे बढ़ने का होसला मिलता है तुम्हारी तपस्या सारी दुनिया देख रही है तुलसिदास ने रामचे रित्मानस लिखी और पूरे मनोयोग से अपना सब कुछ श्रीराम को आर लिए तुमारे लिए अपने आपको पूरा समर्पित कर चुकी है और अपने मन को ठिकाने पर लाएं कहरें कि उनका जो तप है उनका जो समर्पन है तुमारे प्रती वह भी एक तप के समान है उसको हम देखकर अपने मन को ठिकाने पर ला पाए हैं और फिर आगे कहते हैं क कि इस कलिकाल में यानि इस कल्यूग में ऐसा कठिन जोक साधने वाली जोगिन गरिशंग के जली है, रतना के लिए समर्पित है. यह संतोर जिस तेजी से अपने चरम बिंदू परों पहुंचा उससे ही मन का परदा फड़ पड़ा कर पलट भी गया उन्होंने फिर अपने आपको समझालने की कुछिश की और फिर भूला ओह राम नाम फिर से घट में याने अंतरमन में जपना शुरू कर दिया राजा कहने लगे राजा उसे बता रहे है कि तरह से वे तुमारी आद में अपने आपको व्यस्त रखती है किस तरह से उसने अपने आपको तुमारे लिए ही समर्पित कर रखा है बताती है कि तुमारी रुची का यहने तुलसिदास की रुची का खाना बनाती है और किसी का अंगाल को खिला देती हैं और बिल्कुल जैसे रोज तुमारी धोती धोना, तुमारी पुजा के समगरे लगाना, तुमारी बैठक में जाड़ू लगाना, तुमारी हार चीज़ क कर रतनावली को एक ही बार तो उन्होंने देखा है आने के बाद उसके बाद तो देखा नहीं तो वही जलक उनके मन पे फिर आने लगती है और उनका मन फिर डोलने लगता है तो कहां तो उन्होंने अपना मन पूरी तरह से भवान राम में लगा लिया था लेकिन अब सुनके और भी आता प्रभावित हो रहा था तो फिर राजा ने आगे कहा कि सीथा के बिना राम जी कभी सुखी नहीं रहे पाए तुम से अधिक भला ये बात कौन समझ सकता है तो इसी तरह से उन्होंने ये सब कहके ये कोशिश करने चाहिए कि रतनावले को किसी तरह से तु रुसिदाजी को ये सब बातें कहीं अच्छी भी लग रही थी और कई बार उनका मन इन सब बातों से अलग होने का कर रहा था जैसे थाली का मैंगन होता है कभी यहां लोड़क तक कभी वहां ऐसी उनका मन हो रहा था फिर उन्होंने बात टालते वे कहा कि अब हम आराम करे कि आप चाहिए और रात को सोने का प्रयास वे करते रहे लेकिन वे सो नहीं पाए और सोचते रहे सोचते रहे और यह भी सोचने लगे कि मैं राम के लिए तरबता हूं और रतनावली मेरे लिए तरबती है और शायद मैं रतनावली के प्रती निस्ठुर हूं उसकी बात न नहीं मान रहा, उसे यतोचित सम्मान नहीं दे रहा, इसलिए शायद श्री राम भी मेरे से दूर है, मुझे दर्चन नहीं दे रहे, तो मैं जिस तरह से राम जी के प्रति समर्पित हूँ, रत्नावली मेरे लिए समर्पित है, और मैं निस्टोरता दिखा रहा हूँ, तो रा वक्त उल्जन में है, रात में उन्हें नींद ही नहीं आई ठीक से, सुबह पंडित गंगा राम के यहां से उन्हें बुलावा आता है, लेकिन वे कह देते हैं कि यह नहीं आएंगे, टोडर आये तो उन्होंने भी अपना प्रस्ताव दोर आया, का भी महत्मा जी आप दोनों ही एक दिन मेरी कुटिया पर आये, लेकिन उन्होंने यह सोचा मन में, कि शायद राम उनकी परिक्षा लेने के लिए प्रस्ताव टोडर के मुझ से कह रहे हैं, तब वे बोले कि विरक्त अब फिर से राग के बंधनों में नहीं बन सकता, उन्होंने अपने मन को पका कर लि कि अब मैं बैरागी हूँ, अब फिर से पुराने जीवन में अपने ग्रस्त जीवन में नहीं लोटना चाहता, किसी के, किसी और के मुहों में नहीं फसना चाहता, मैं सिर्फ शेराम का ही भगतु हूँ, आप उन्हें अब यहीं रहने दे महात्मा जी, ये टोडर कह रहे है कि अपनी पत्नी को अपने साथ रख लें, लेकिन बात पूरी भी नहीं उपाई थी, कि गोस्वामी जी ने उसी जटके से काट दिया, और उप्ते जिस्वर में बोले, क्या तुम चाहते हो कि मैं अपने और अपनी पत्नी के सुख के लिए समाज की आस्था को अधार में ही लटका दू, यह असंभवे टोडर, तो इसका मतलब यहां उन्होंने अपना मन पका कर लिया है, आगे टोडर कहते हैं, एक शमा करे महा अत्मा जी, किन्तु इससे लोगों की आस्था क्यों बिखरेगी, वल्लब स्वामी की गहर गरस्ती उनके साथ रहती थी, फिर भी उन् उक्षलिया, तो उसी ने उन्हें समझाया, तुम समझते नहीं हो टोडर, आज का समय वल लभाचारे जी के दिनों जैसा नहीं है, कबीरदाज जी वाला समय भी बीच चुका है, यह कल यूग है, नैतिकता का इतना पतन हो चुका है, कि यदि एक स्तर तक उठाए ना रखा जा सका, तो फिर संसार अनैतिकता के लपेट में आए बिना कदापी नहीं रह सकेगा, अब टोडर चुप हो जाते हैं, उनका यह तरक सुनके, और उन्होंने जो राजा भकत हैं, उन्होंने इस बार तुलसी रतनावली का मेल कराने के लिए जो पूरा स्रड़यंत रचा थ वह भी विफल हो जाता है, बंडित गंगाराम, टोडर यहां तकी कैलास कभी को भी अपने पक्ष में कलिया था, गंगाराम आए तो उन्होंने कहा, कैलास आए उन्होंने भी कहा, मत में रहने वाले शिश्यों ने भी कहा, माता जी परविदूशी हैं, उनकी यहां रहने से हमारे अध्यन में बड़ी साहता मिलेगी तुलसी सुनते उपर से विरोध करते परन्त उनका मन कहता कि तुलसी जी का मन कहता कि रत्नावली को पास रख कर यदि अपना ध्यान साधो तो सुघम रहेगा फिर थोड़ी सी कहीं से उनके मन में ये बात उठ जाती काम विकार कभी ना कभी मुझे सता तो जाता ही है उससे कहिए अच्छा है कि मेरा यह विकार धर्म सम्मत होकर शांत रहे मन का हाला डोला उन्हें तरह तरह से मतित करने लगा यानि मन में फिर से जो उलजने हैं मन में जो द्वंध है वो चल रहा था एक दिन एक नाई उनके आता है और नाई का काम क्या होता है यहां वहाँ की बातें सब सुनके यहां वहाँ करना तो क्योंकि वो घर घर जाता है बाल बनाता है तो सब जगे की बातें उनसे पता होती है तो एक नाई है उसका नाम है नाथू तो जब तुलसिदाजी के यहां बाल बनाने के लिए आता है तो वो देखता है कि रतनावली जी की पालगे आगी और देखता है कि रतनावली पालगे से उतर कर उपर चली गई तो यह जो नाथू है अब गोस्वाई जी की यानि तुलसिदाजी के पास पहुंचता है और किस्वते ने उसका जो नाई का बक्सा होता है जिसमें समान होता है उस तरह और पत्थर वतर तो उस तरह पे वो घिसता है उसको पैना करने के लिए तो यहाँ जब नाई उनके पास खड़ा है तुलसिदाजी तब उनको एक नौकर आके बताता है कि माताजी लोटाई है माताजी कौन है रतनावली रतनावली को संबोधित करते हैं माताजी कहकर अब तुलसिदाजी के चेहरे पर संतोष जलक जाता है और वे कहते हैं कि हां उनसे बराब चला जाता है और ना थो कि अब उसकी नजर सब पर चौन हो रहा है तो कहता है कि हाँ माता छी आ गये सरकार यह तो बड़ा अच्छा और छेट उन्हें को असरों इंजा रहा है तुल enfant को पता करना चाहा रहा है और तुल जी को तो अंदाज़ा था कि इस तरह की बातें नई पूछते रहते हैं कुरेद रहते हैं तो वह चुपी रहते हैं कोई जवाब नहीं देते उन्हें अच्छा लग रहा था कि रतनावली वापस आ गई हैं गोसाई जी कि ठोड़ी को पानी सितर करके मीज देना तो ने फिर अपना रागलापा फिर कुरेदना चाहा कहा यह दुनिया वाले बड़े अजीव होते हैं महाराज कलजुक में सब का मन काला हो गया है वह अपनी बात कहने की भूमी का बना रहा है यहां क्योंकि जो समाज है वो तरह तरह की बाते बनाने लगता है अगर कोई संत मात्मा के या को इस तरह आई है चाहिए उनकी पतनी ही क्यों ना हो तो सब के मन में शक है कि पतनी वो रखेंगे या उसको फिर छोड़ देंगे रखेंगे तो मुश्किर छोड़ देंगे तो फिर उनको कहेंगे कि हां उसने अपनी पतनी को धोका दे दिया उसके साथ नहीं रह रह संत बन गया है तो हर तरह के लोग हैं तो ये कल्यू का समय है और समाज में इस तरह की लोग इस तरह की बाते करते ही रहते हैं तो सिधा चुपचाप आँग बंद करके बैठे रहे और नातु ने कहा कि जब से माता जी काशी आई है तब से लोग सब हम से पूछते हैं कि नात लेने देना लेकिन लोग पूशते हैं इस तरह की बाते हैं, उनकी बड़ी रुची है इस बात को जाने में कि रत्ना वली तुलसिदार जी के पास रहेंगी या नहीं रहेंगी? फिर वो और उनको कुरेता है, क्योंकि चुप रहते हैं तुलसिदार जी कोई जवाब नहीं द कहने कारता है कि आपके लिए लोग बाते बना रहे हैं उनको कोई कुछ नहीं कहता है अगर आप रखेंगे तो लोग बाते बनाएंगे उसके कहने का आशा यही है अब आगे तुलसिदाजी के मन में संतोश और सुक्का महल बालो की दिवार सा डह पड़ा क्योंकि यहां लाएंगे तो उन्हें अब गुसा आजाता है विए कहता है इस प्रसंग को अब यहीं पर समाफ्ट कर दो नत्तू उन्हें यह बाते आच्छी नहीं लगती कि नत्तू इस तरह की बाते उन से कह रहा है अब वह भी जुप चाब अपने काम में लग जाता है और यहां वो न ब्याकुल होता रहता है और फिर वे अपने आराधिय को मन में पुकारते हैं और कहते हैं कि मेरा मन जो है वो पगला गया है और कभी वो अपने वेराग्या के तरफ जाता है और कभी फिर से रागद्वेश में उलच जाता है कभी वे पाखंडी बनता है तो कभी क्या नहीं तो इस तरह से वे अपने इश्वर को पुकार रहे हैं कि उन्हें रास्ता दिखाए, वे मन से दुखी हो गए है और अब ये मन मेरा काबु में नहीं आ रहा है कृपा करके उसे निरोगी बनाए अपने चरणों की अटल भक्ती दे के उसे शांत करे तो इस तरह से यहां वे अपने आराध्य से अपने मन को शांत करने के लिए प्राटना कर रहे हैं अब नाई ने जब यह देखा कि तुलसिदाज जी की आँखों से आशु टपक रही है तो चुप हो जाता है फिर जैसे ही उस तरह और हाथ का इस परश हटा तो तुलसिदाज जी भी होश में आते हैं सचेत हो जाते हैं कि अरे मेरी आँखों से आँसु निकलने लगे है तो फिर वो कहते हैं कि मेरा मन तो राम का बावला है कभी हसता है कभी रोता है तुम अपना काम करो नतु अपना काम करके चला जाने लगता है तो तुसिताजी उसे कहते है अब जो कोई तुस से पूछे तो कह देना कि माता जी अपने मुह वश चार दिन के लिए आई हैं शेगरी चली जाएंगी तो यहां उन्होंने अपना निर्ने सुना दिया है न तो फिर कहता है क्यों दो ही दिन में मठों के मठ के सारे लोग उनकी बढ़ाई करते हैं तो गोसाई लोग तो ग्रस्त वाले हो नहीं चलूंगा मैंने ग्रस्त आश्रम से त्याक किया सो किया अब उनके मन में एक द्रड़ निश्चे आ जाता है और फिर वे नौकर को बलाकर रतनावली के लिए संदेश देते हैं कहते हैं कि वे शीकर राजापुर चली जाएं रतनावली ने उसी दास के द्वारा कहला जाया कि वे उनसे मिलना चाहती है जब यह संदेश उनकी पास पहुचा तो उन्होंने का मैं मिलना चाहती हूँ और तो लसी दासी का पहले तो मन वह कि माना कर दें फिर उन्होने का ठिक है भेचतो को ठ्रड़ नगी नहीं देखना चाहते पढ़िए के दौना तरह बैट पंडित गंगा राम जी के घर पर मैंने आपके द्वारा रचित राम चरित्मानस का परायन किया था मैंने उसे वालमिकी जी की कृति से स्ट्रेस्ट भक्ती प्रदायक गरंत पाया इस तरह से रतनावली अपने पती की उस कृति की प्रशंशा कर रही है और तुलसी दास को यह सुनका संतोष होता है कहते हैं आदी कवी के परम पावन गरंत से उसके तुलनाक ना करो देवी वैसे हैं जानकर मैं बहुत संतोष्ट हुआ कि तुमने यह गरंत पढ़ लिया राम चरित मानस की एक प्रति यानि वे एक कॉपी मांग रही है राम चरित मानस की प्रति रतना वली जी तुलसी दास जी से मांगती है और तुलसी कहते हैं हाँ वे तुमारे पास पहुंच जाएगी टोडर प्रतिलिपियां कराने की व्यवस्ता कर रही है राम के भक्त हैं राम के सेवक हैं तो राम में ही अपना मन लगाना चाहते हैं और फिर रतनावली जी कहती है मैं जाती हूँ लेकिन मुझे एक भिक्षा दीजे क्या भिक्षा कि मेरी मृत्यों से पहले मुझे एक बार अपने मुझे मिलने आना और मुझे अपना श्रीमुख दिखलाने की कृपा करना तो यह है उनकी इच्छा थी जो उन्होंने जाने से पहले उनसे कही तुलसिदास जी से तो तुलसिदास जी ने वचन दिया कि हाँ मैं जरूर आऊंगा अब यहाँ जो शबदार्थ दिये हैं शब संभ्रांत याने सभ्यव्यक्ति पाक्षास्त्री खाना बनाने में प्रवीन लालता लल्चाता कलीकाल कल्युक ये इंपोर्टन है अब इस जनम में हमारा तुमारा साथ नहीं हो सकता ही तुलसिदास के इस कथन में व्यंजित क्या भाव है तो यह वैराग्य का भाव है राजा भगत अपने साथ किसको लेकिया थे रतनावली को लेकिया थे और इसका लिकाल में ऐसा कठिन जोग सादने वाली जोगिन मैंने नहीं देखी जोगिन किसके लिए शब्द आया था रतनावली के लिए आया था रतनावली ने तुलसिदास के किस रचना की प्रती मांगी रामचेटित मानस की प्रती मांगी विदाई के समय भिक्षा के रूप में रतनावली क्या विंति करती है कि अंतिम समय में उसके अंतिम समय में यानि मृत्तियों से पहले एक बार तुलसिदाज जी का मुह देखना चाहती है तो इसके साथ ही यह पाठिया समाप्त हता है धन्यवाद